देवियों सज्जनों नमस्कार, आप सभी दर्शकों का AstroEdify पर हार्दिक स्वागत है। आज हम चर्चा करेंगे अपने अगले ग्रह के बारे में जो कि है चंद्रमा, और ये जानेंगे कि चंद्रमा के अंतर्गत आने वाले कौन-कौन से व्यवसाय होते हैं। जैसा कि आप सभी जानते हैं, ये हमारी सीरीज़ चल रही है करियर के ऊपर, व्यवसाय के ऊपर, जिसके चार पार्ट्स हैं। पहले पार्ट में हमने जाना है राशियों के द्वारा व्यवसाय, दूसरे में हम जब चर्चा कर रहे हैं ग्रहों के द्वारा व्यवसाय पर, तीसरे में हम जानेंगे भाव के द्वारा व्यवसाय, और आखिरी में हम चर्चा करेंगे नक्षत्रों के द्वारा व्यवसाय कैसे जान सकें उसके बारे में। तो आज हम चर्चा करेंगे चंद्रमा के ऊपर और चंद्रमा के अंतर्गत आने वाले कौन-कौन से व्यवसाय होते हैं। इससे पहले कि हम ये जानें कि चंद्रमा के अंतर्गत आने वाले कौन से व्यवसाय हैं, हम पहले इसके बारे में जानते हैं कि आप अपनी कुंडली से कैसे जानें कि चंद्रमा ही क्या वो बहुत ही महत्वपूर्ण ग्रह है जो आपके व्यवसाय को निर्धारित करता है आपकी कुंडली के हिसाब से कि नहीं। और जो मैं तरीका आपको बताने जा रहा हूँ वो, वो हर ग्रह के लिए मान्य है, उस, वो हर ग्रह पे लागू होता है, पर मैं यहाँ चंद्रमा के संदर्भ में ही बताऊंगा। तो शुरू करते हैं। और जो भी व्यक्ति हमारे इस वीडियो को इंग्लिश में देखना चाहते हैं वो डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक पर जा सकते हैं। तो यहाँ हम चर्चा करेंगे दो चार्ट्स के ऊपर। एक तो है आपकी जन्म कुंडली, बिल्कुल भी घबराने की ज़रूरत नहीं है और बिल्कुल भी असमंजस में आने की कोई आवश्यकता नहीं है आपको। जो मैं आपको बताता जा रहा हूँ वो सारी चीज़ें फॉलो करते जाइए और आपको आसानी से वो ग्रह पता चल जाएगा जो आपके लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है आपकी कुंडली के लिए, आपके व्यवसाय के लिए। <clears throat> तो यहाँ हम दो चार्ट्स के ऊपर बात करेंगे। पहला है जन्म कुंडली और दूसरा है दशमांश अर्थात डी टेन। तो जन्म कुंडली आप सभी भली भांति जानते हैं कैसी दिखती है, आपकी जन्म कुंडली क्या है, आप उसको अच्छे से आपको ज्ञात है कि जन्म कुंडली में बारह भाव होते हैं, हर किसी न किसी भाव में कोई ना कोई ग्रह होता है। तो आपको भली भांति ये पता है कि आपकी जन्म कुंडली का रूप कैसा है, कैसी दिखती है वो। तो एक हो गई जन्म कुंडली और दूसरा आपका दशमांश। जब आपके दशमांश क्या होता है, जब हम आपका जो जन्म कुंडली होती है उसका जो दसवां भाव होता है उसका जब गहन अध्ययन करते हैं तब एक चार्ट, नया चार्ट बनता है, एक नई कुंडली की संरचना होती है, वो होता है आपका दशमांश अर्थात डी टेन। और डी टेन से ही हमें सटीकता से यह पता चलता है कि आपका व्यवसाय किस क्षेत्र का होगा, किस क्षेत्र में आप जाएंगे, आपके, आपकी उन्नति उस क्षेत्र में किस हद तक होगी, ये हमें दशमांश से ही सटीकता से पता चलता है। अन्यथा सिर्फ और सिर्फ जन्म कुंडली से हम पूरी तरीके से पता तो कर सकते हैं, पर पूरी तरीके से सटीकता से, एक्यूरेसी से नहीं हो सकता, इसलिए हमें दशमांश का जो है उपयोग करना पड़ता है। तो अब आप अपना सारा ध्यान केंद्रित कीजिए अपनी लग्न कुंडली पे, जन्म कुंडली पे, और जो मैं आपको कंडीशंस बताने जा रहा हूँ वो वो कंडीशंस आप लागू करते जाइए और आपको अपना ग्रह पता चल जाएगा। तो अब आप अपनी जन्म कुंडली में देखिए, क्या जो आपकी जन्म कुंडली का दसवां भाव है उसका जो स्वामी ग्रह है वो चंद्रमा है। यदि चंद्रमा आपकी जन्म कुंडली के दसवें भाव का स्वामी ग्रह है तो चंद्रमा आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण है। फिर चंद्रमा यदि आपके दसवें भाव में स्थित है, बैठा हुआ है, तो चंद्रमा आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण है। और यदि चंद्रमा आपके दसवें भाव को पूर्णतया दृष्टि दे रहा है, पूर्णतया देख रहा है, तब चंद्रमा आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण है। क्योंकि और पूर्णतया दृष्टि देने से मेरा तात्पर्य ये है कि अन्य कोई ग्रह दसवें भाव में स्थित ना हो और सिर्फ और सिर्फ चंद्रमा दसवें भाव को पूर्णतया देख रहा हो, तो चंद्रमा आपके लिए अति महत्वपूर्ण होगा आपके व्यवसाय को निर्धारित करने के लिए। तो ये तीन कंडीशंस आपको अपनी जन्म कुंडली में देखनी है। अब आप आ जाइए अपने दशमांश में। अब अपनी जन्म कुंडली को किनारे कर दीजिए और दशमांश में पूरा ध्यान केंद्रित करते हुए जो मैं कंडीशंस बता रहा हूं उन्हें लागू कीजिए। दशमांश में ये देखिए कि क्या जो पहले भाव का स्वामी है, स्वामी ग्रह है, या दसवें भाव का जो स्वामी ग्रह है, इन दोनों में से किसी भी एक भाव का जो स्वामी ग्रह है वो चंद्रमा है क्या? यदि चंद्रमा आपके दसवें भाव का स्वामी ग्रह हो दशमांश में, या पहले भाव का स्वामी ग्रह हो दशमांश में, तो चंद्रमा आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण है। और यदि चंद्रमा पहले भाव में, दशमांश के पहले भाव में बैठा हो, तो चंद्रमा आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण है। तो ये ऐसे आपको पता चलेगा कि चंद्रमा ही क्या वो ग्रह है जो मेरे कुंडली के लिए, मेरे लिए अति महत्वपूर्ण है, मेरे व्यवसाय के लिए अति महत्वपूर्ण है। और यदि आप ए, ये कंडीशंस जब आप लागू करें और जो रिजल्ट आए तो उसमें यदि चंद्रमा के साथ कोई अन्य ग्रह भी आ रहे हैं तो उस ग्रह को आ, उस ग्रह को आपको लेना है जो सबसे ज़्यादा बार आया है। पांच कंडीशंस मैंने आपको बताई हैं, पांच में से जो सबसे ज़्यादा बार आया है, मान लीजिए चंद्रमा तीन बार आया है और बाकी दो कोई अन्य ग्रह हैं वो एक बार या कोई एक ग्रह दो बार आया है, तो चंद्रमा सबसे ज़्यादा बार आया है, इसलिए आपको चंद्रमा को ही लेना है, अन्य और कोई ग्रह को आप नहीं देखेंगे। <clears throat> तो ऐसे आपको देखना है। अब मैं आपको फिर से बता देता हूं कि आप कभी भी अपना व्यवसाय सिर्फ और सिर्फ राशि, ग्रह, भाव या नक्षत्र से नहीं करेंगे। आपको जो रिजल्ट्स देखने हैं वो चारों को सम्मिलित करके देखने हैं। जो आपका निष्कर्ष आता है वो चारों को सम्मिलित करने पर जो आएगा वो आपके लिए अति महत्वपूर्ण होगा और वही सटीकता से ये दर्शाएगा कि आपके लिए सबसे अच्छा व्यवसाय कौन सा है। अन्यथा आप <clears throat> ऐसा हो सकता है कि आप गलत व्यवसाय अपने लिए निकालें। तो अब चर्चा करते हैं कि चंद्रमा के अंतर्गत आने वाले कौन-कौन से वो क्षेत्र हैं, कौन-कौन से व्यवसाय हैं जिनको चंद्रमा संबोधित करता है। चंद्रमा क्या है? चंद्रमा जो है एक जलीय ग्रह है और इस, ये जो है स्वामी ग्रह है कर्क राशि का। तो जितने भी जल संबंधित कार्य हैं, जितनी भी जल संबंधित संस्थाएं हैं, उनमें जो कार्य होते हैं वो चंद्रमा के अंतर्गत आते हैं। कोई भी व्यक्ति जो इनमें कार्य करता है, जल संबंधित कार्य करता हो या जल संबंधित संस्थाओं में कार्य करता हो, तो वो चंद्रमा के अंतर्गत आता है, उन्हें चंद्रमा दर्शाता है। जो हमारे जलीय खेल होते हैं, वाटर स्पोर्ट्स, जैसे कि स्विमिंग हो गई और हमारा वाटर पोलो हो गया, ये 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 सब जो खेल होते हैं ये भी चंद्रमा के अंतर्गत आते हैं। जो हमारे मोती का कारोबार है, मोती का जो व्यापार है, वो भी चंद्रमा के अंतर्गत आता है, क्योंकि मोती मोती जो है वो समुद्र के अंदर पाया जाता है और चंद्रमा मोती का स्वामी ग्रह है, इसलिए। इसके बाद जितने भी हमारी शिपिंग होती है वो चंद्रमा के अंतर्गत आती है। और जो हमारे सेलर्स होते हैं, नेविगेटर होते हैं, जो चालक होते हैं शिप्स के, जहाज़ों के, पानी के जहाज़ों के, वो सारे के सारे इसके अंतर्गत आते हैं। फिर चंद्रमा जितने भी खाद्य पदार्थ होते हैं उनको भी संबोधित करता है पूरी तरह से। जितने भी खाद्य पदार्थ हैं, चाहे जितने भी खाद्य पदार्थ अर्थात फूड एंड बेवरेजेस आइटम्स जो होते हैं, फूड आइटम्स, उनका या तो प्रोडक्शन हो या उनकी सेल हो, दोनों को ही चंद्रमा संबोधित करता है। जितने भी फूड बेवरेजेस हैं, हमारे खाद्य पदार्थ हैं, वो चंद्रमा के अंतर्गत आते हैं। जो हमारे होटल्स होते हैं, रेस्टोरेंट्स हैं, फास्ट फूड जॉइंट्स हैं, स्ट्रीट फूड जो सड़क पे खाना मिलता है, वो सारा चंद्रमा के अंतर्गत आता है। जो हमारे बड़े-बड़े शेफ्स होते हैं, जो कुकिंग क्षेत्र है, वो चंद्रमा के अंतर्गत आता है। पर कुकिंग के लिए आपको ख़ास तौर से मंगल का भी योगदान देखना होगा। यदि मंगल, आ, चंद, मंगल का कोई इन्फ्लुएंस कुंडली में नहीं आ पा रहा है तो व्यक्ति कुकिंग क्षेत्र में नहीं जा सकता, इसलिए मंगल का होना अनिवार्य है। तो और चंद्रमा <clears throat> उस चीज़ को बढ़ावा देता है, इसलिए जो बड़े-बड़े शेफ्स हैं वो भी चंद्रमा से संबोधित किए जाते हैं।
जो हमारा सी फ़ूड है, जो समुद्री खाना होता है, वो वो भी इसके अंतर्गत आता है। जो हमारे बेकर्स होते हैं, जो लोग बेकिंग करते हैं, केक बनाते हैं या कन्फेक्शनरी आइटम्स बनाते हैं, वो भी इसके इसके अंतर्गत आते हैं। और बेकिंग के लिए भी आपको मंगल का इन्फ्लुएंस देखना होगा, मंगल का योगदान देखना होगा। उसके बाद जितना भी टूरिज्म अर्थात पर्यटन का जो <coughs> विभाग है, पर्यटन का जो क्षेत्र है, वो चंद्रमा के अंतर्गत आता है। कुछ भी हो पर्यटन से जुड़ा हुआ, वो चंद्रमा के अंतर्गत आता है। जो हमारा एग्रीकल्चर है, खेतीबाड़ी, वो चंद उसको भी चंद्रमा दर्शाता है। और जो हमारी आहार की चीज़ें होती हैं, जैसे कि फल हो गई, सब्जियां हो गई, इनकी जो खपत है या इनकी जो सेल है, प्रोडक्शन है, वो भी चंद्रमा के अंतर्गत आती है। तो जो व्यक्ति इन क्षेत्रों से जुड़े हुए हैं, वो उनकी कुंडली में आपको चंद्रमा का इन्फ्लुएंस देखने को मिलेगा। चंद्रमा क्या है? चंद्रमा हमारे जो <clears throat> कुंडली में, हर एक की कुंडली में चंद्रमा माँ का कारक होता है। तो और माँ माँ का जो बेसिक नेचर है वो क्या है? अपने बच्चे का पोषण, पालन पोषण करती हैं माँ, उनके उनकी देखभाल करती हैं, केयर करती हैं। तो जितने भी Professions, व्यवसाय जिनमें कि दूसरों की केयर की जाती है, दूसरों को आ, उनका पोषण, पालन पोषण किया जाता है, वो इसके अंतर्गत आते हैं। जैसे कि हमारे डॉक्टर्स हो गए, हमारे जितने भी चिकित्सा विभाग है, चिकित्सा का कोई भी क्षेत्र हो, दवाइयाँ हो, डॉक्टर्स हो, नर्स हो, या कोई भी व्यक्ति, अन्य व्यक्ति हो जो कि जो है दूसरों की केयर कर रहा है, वो चंद्रमा के अंतर्गत आता है। और जितने भी हमारे चंद्रमा सिर्फ यही नहीं, चंद्रमा हमारे जितने भी मन से जुड़े हुए जहाँ जो व्यवसाय हैं, अर्थात जहाँ पे आपके माइंड का उपयोग होता है, आपको अपनी बुद्धि का प्रयोग करना पड़ता है, वो भी चंद्रमा के अंतर्गत आते हैं, क्योंकि चंद्रमा आपका मन है। तो चंद्रमा के अंतर्गत आने वाले वो सारे व्यवसाय हैं जिनमें आपको अपनी बुद्धि का इस्तेमाल करना होता है। जैसे कि मनोवैज्ञानिक हैं, ज्योतिषी हैं, जिनको दूसरे की भावनाएं समझनी पड़ती हैं इंट्यूशन से, तो वो भी चंद्रमा के अंतर्गत आते हैं। जो हमारे लेखक होते हैं, वो अपना एक काल्पनिक दुनिया बनाते हैं, उसको लिखते हैं, उसको अपनी अपनी कोई भी संरचनाएं वो बनाते हैं अपनी सोच से, वो ऐसे व्यक्ति चंद्रमा के अंतर्गत आते हैं। और जो भी व्यक्ति आध्यात्म से जुड़े हुए हों वो भी चंद्रमा के अंतर्गत आते हैं, क्योंकि चंद्रमा आपका मन है, इस वजह से। और ये सारे व्यवसाय मन से जुड़े हुए हैं। और चंद्रमा सिर्फ इन्हीं तक सीमित नहीं है, जो हमारे कलाकार होते हैं वो भी चंद्रमा से देखे जाते हैं, क्योंकि हम यदि आपने नक्षत्रों के वीडियोस देखे हों तो आपने रोहिणी नक्षत्र में ये देखा होगा कि चंद्रमा रोहिणी नक्षत्र का स्वामी है और रोहिणी नक्षत्र हर प्रकार की कला को दर्शाता है और चंद्रमा भी कला को दर्शाता है। कला का कला का द्योतक है चंद्रमा, इसलिए ये पर उसके लिए आपको अन्य योग भी देखने होंगे। कोई व्यक्ति यदि कलाकार है तो चंद्रमा उसमें योगदान देगा, पर उसके लिए अन्य योग भी होंगे, तो आपको अन्य योग हर किसी व्यवसाय के लिए देखने होंगे। तो ये सारे व्यवसाय हैं, कितनी विविधता है व्यवसायों में, कितने विस्तृत हैं ये, ये हमने जाना। और आप ये सटीकता से जान सके कि आपके लिए सबसे उत्तम व्यवसाय कौन सा है, इसके लिए आपको चारों रिजल्ट्स कंबाइन करके देखने होंगे। हर निष्कर्ष को सम्मिलित करके देखना होगा, राशि से, भाव से, नक्षत्र से और ग्रह से, अन्यथा आप अपने सटीक व्यवसाय को नहीं निकाल पाएंगे। तो ऐसे आपको देखना है। और ये हमने जाना चंद्रमा के बारे में। यदि आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो नीचे दिए हुए सब्सक्राइब बटन पर सब्सक्राइब करें। ज़्यादा जानकारी के लिए आप मेरे Facebook page पर जा सकते हैं, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। कोई भी प्रश्न पूछना चाहते हैं तो आप मुझे मेल करें, मेल डिस्क्रिप्शन में लिखी हुई है। अन्यथा हम आपसे अगले वीडियो में फिर से मिलेंगे। अगले वीडियो में हम चर्चा करेंगे मंगल के ऊपर और यह जानेंगे कि मंगल के अंतर्गत आने वाले कौन-कौन से व्यवसाय होते हैं जिनको मंगल संबोधित करता है। तब तक के लिए नमस्कार और धन्यवाद।